इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. MLOZ-80 Tablet का इस्तेमाल hypertension यानि की उच्छ रक्चाप के इलाज में किया जाता है. ये दो दवाओं का एक combination है जिसे blood pressure के नियंतरन के लिए उस समय काम में लिया जाता है जब कोई एकल दवा काम नहीं कर रही होती है. ये उच्छ blood pressure को कम करने में मदद करता है और इस प्रकार भविश्य में hot attack और stroke की संभावनाओं को कम करता है. आप Amlos 80 tablet को दिन के किसी भी समय खाली पेट ले सकते हैं लेकिन इसे हर दिन एक नियत समय पर लेना अच्छा रहता है. डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं तब तक इसे लेते रहें. भले ही आपको ठीक लगे तो भी इस दवा को अपने आपसे बंद न करें क्य इस दवा को लेने की दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें. इससे चक्कर भी आ सकते हैं. इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती है. तब तक ड्राइविंग तथा मानसिक एकागरता की आवश्यक्ता वाली क कोई भी गतिविधी न करें. इससे खून में पोटेशियम का स्तर बढ़ सकता है. इसलिए पोटेशियम से भरपूर भुजन या सप्लीमेंट से बचें. इलाज के दौरान आपको बलड प्रेश, किड्नी फंक्शन और इलेक्ट्रोलाइट्स लेवल की नियमित निगरानी क चाहिए. अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल हाई बलड प्रेश या हिरदय के इलाज के लिए किया जाता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको व मारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.